परम पूज स्रदे स्री साहिब जी बुन मंगल में पूजनी संत समाज समाननी सजनो एवंदेवियो कभी-कभी गाओं के सामान ने लोग भी ज्यान की बहुत उची बात कह देते हैं जो किसी वेद साश्त्र से कम नहीं होती है ऐसा नहीं है कि बहुत पढ़े लिखे लोग ही ज्यान की बात कह सकते हैं संत महात्मा ही ज्यान की बात कह सकते हैं कोई भी कह सकता है सबके अंदर वो शक्ती है जीव मात्र ज्ञानत स्वरूप है और फिर मनुस्य के लिए क्या कहना गाओं में कहीं-कहीं ऐसे कुछ अनपढ देवियां भी कहावतें कह देती हैं जो वेद सास्त्र और कुरान-कुरान से कम नहीं होती है जैसे सूप बोले तो बोले चलनिया क्यों बोलती है एक कहावत है सूप बोले तो बोले ये चलनी क्यों बोलती है एक बत्ती था वो बाजार से सूप और चलनी खरीद करके ला रहा था रास्ते में एक जगे विश्त्राम करने के लिए एक बगीचे में पेड़ के नीचे बैठा तो कंधे पर सूप को भी और चलनी को भी वो लटकाए हुए था तो चलनी उस व्यक्ती के फटे हुए कपड़े को देख करके बोल पड़ी अरे इनके तो कपड़े फटे हुए हैं इसमें कई छिद्र हैं तो अब वो बगती जो दोनों को सूप और चलनी को खरीद करके ला रहा था वो कहता है अरे चलनी तू क्या बोलती है अरे बोलना हो तो ये सूप कुछ बोलता तब तो कुछ सार्थक लगता तेरे बोलने का क्या हक है तू अपनी तरफ देख तेरे में तो छिद्र ही छिद्र भरे हुए है तुम्हारा पूरा आकार प्रकार ही जाली दार है और छेदों से भरा हुआ है और फिर भी तू दूसरों के छेद देखती है, दूसरों का छिद्र, दूसरों के दोसों को देखती है ये एक रूपक हुआ, इसी प्रकार हम लोगों की बात है कोई सद्गुन संपन्न हो जो सप्रकार से मजबूत हो ग्यान, विचार, साधना, सैयम, त्याग, वैराग, रहनी और सारग्राही हो तो वो किसी की गलतियों को देख करके उसे टोके और उसको सद्पत दिखावे तब तो अच्छा लगता है उचित है कहना, लोग उसकी बात को मानेंगे और उसको स्विकार करेंगे, उससे अपने जीवन में बदलाव लाएगे लेकिन जो सवयम अपने जीवन में दोस्त से मढ़ा हुआ है, सवयम सराप कबाब ग्रहन करता है लड़ाई जगडे, क्रोध काम, लोब मोह में डूबा हुआ है जो सवयम साधना विहीन है, त्याग और मोह दोनों में इतना डिफरेंस है उनके जिनके जीवन में कुछ त्याग है ही नहीं साब तरफ से मन कंट का किरण बना हुआ है और फिर वो दोसों को, दूसरों को उपदेश देने के लिए चले दूसरों को सनमार्ग दिखावे तो उसके बताये हुए सनमार्ग का कितना लोग लाब लेंगे जो सारग्राही होते हैं, विचारवान होते हैं वे कहीं से भी सिच्छा ग्रहन कर लेते हैं लेकिन यहां कहने वाले के लिए अधिकार की बात कही गई है कि ज्ञान के कथन का अधिकार किसको होता है कहना तो बड़ा सरल है लेकिन अधिकार पुरवक्वा कह सकता है जो उस ज्ञान को जीवन में आचरित करता है अपनाता है वैसे अपने जीवन को बनाता है तब ही वो जब कहता है तो फिर उसकी बात बंदूक की गोली की तरह लगती है जैसे हाथ से किसी को गोली मारा जाए पत्थर ही मारा जाए तो पहली बात तो उतनी चोट नहीं लगेगी और फिट निसाने पर नहीं लगेगी लेकिन जब उसी गोली को बंदूक में भर करके मारा जाता है तो निसाने पर लगेगी और लगते ही काम तमाम कर देगी व्यक्ति का इसी प्रकार जो केवल मुख से जुबानी ग्यान कहा जाता है उसका ज्यादा महत तो नहीं होता है उसको लोग उतना आचरण में लाभ में जीवन उपयोग में नहीं लाते लेकिन जब उसी को अपने जीवन में हिरदय और मन इंद्रियों में उतार लिया जाता है वैसे अपने जीवन को बना लिया जाता है सैयम साधना की कसवटी से कशा हुआ जो जीवन होता है फिर वह जब ज्यान की बात कहता है तो थोड़ी बात भी उसकी साब तरब लोग सुनने को आतुर रहते हैं और उसकी बात सबके लिए सिरोधार होती है अनुकरणी होती है और वही पूज्य होता है और वही सर्व बंदनी होता है साब के लिए वही फिर स्रद्धा का पात्र बन जाता है तो मैं कह रहा था इस कहावत पर की सूप बोले तो बोले चलनी क्यों बोले मतलब दूसरों को दोस्त बताने की काम अगर सूप करता है साधक जन करते हैं तो उनका चलता है यदे भी दोस्त बताना कोई बड़ी चीज नहीं है कोई अच्छी चीज नहीं है ग्यान बताना द वह दूसरों को सीख देता है, जिसके खुद के जीवन में ही शिद्र ही शिद्र, दोस ही दोस भरे हुए हैं, उस ज्ञान से कितनी लोगों को लाब होगा। इसी प्रकार एक दूसरी कहावत है कि निमसे पड़वा 36 रोग, कमजोर पड़वा को बहुत रोग, अनेकों रोग लगते ही रहते हैं। यहाँ पर पड़वा कहा गया, देहाती लोग गाउं में रहते हैं जो भैस गाय पालते हैं, और अक्सर गाय का बच्छडा जब पैदा होता है, तो वो ससक्त होता है, और पैदा होने के थोड़ी देर बाद ही वो कूदने दोड़ने लगता है। लेकिन भैस का बच्चा वो तो जनम के काफी दिनों बाद तक सुस्त और कमजोर लत्पत और कहीं बैठा है तो बैठा है, खड़ा है तो उगते खड़ा रहता है। उसको रोग भी जल्दी लग जाता है। इसलिए उसी के लिए ये कहावत कही गई है कि निमसे, निमसे मतल कमजोर, कमजोर पणवा को अनेकों रोग लगते ही रहते हैं। यहाँ पर कमजोर मन वाला, कमजोर आचरण वाला, कमजोर सिधानत वाला, कमजोर धन वाला और कमजोर विचार वाले लोगों को अनेक रोग लगते ही रहते हैं। मतलब उनको ऐसा लगता है कि हमें ही लोग परेसान कर रहे हैं जिसके पास सरीर कमजोर है तो थोड़े-थोड़े में कहीं सरदी लग गई कहीं जुकाम हो गई कहीं बुखार हो गया कहीं सरदर्द सुरू हो जाता है कहीं पेटदर्द सुरू हो जाता है तो कहीं कमरदर्द को आते ही रहते हैं तो ऐसा लगता है कि लोगों से प्रकीति इसे मौसम से ये सब जो मिल रहा है मेरे लिए ही सब जानबुच करके ऐसा किया जा रहा है कि किया मैं कोई जानबुच करके नहीं करता अपने शरीर में ही जब रोग प्रतिरोधक छम्ता नहीं रहती है तो थोड़ी-थोड़ी हमाएं, थोड़ी-थोड़ी जो मोशम की विप्रीतताएं हैं वही हमारे लिए रोग का कारण बन जाती हैं। उसी वातावरण में उसी समय में दूसरे लोग रहते हैं जो मजबूत सरीर वाले हैं उनको कुछ नहीं होता है लेकिन जो कमजोर सरीर वाले हैं उनको जल्दी से रोग लग जाता है इसी प्रिकार धन जिसके कम है तो उसको लगता है कि दूसरे लोग मुझे चिढ़ा रहे हैं उन दूसरों का दिखता हुआ जादा धन कमजोर जो विचार वाले हैं उनको लगता है कि ये मुझे अपने धन का प्रदर्शन कर रहे हैं मुझे दिखा रहे हैं, मुझे चिढ़ार हैं और आए दिन उसको कमजोरी महसूस होती ही रहती है इसलिए धन की कोई सीमा नहीं है एक से दूसरे का कम होता ही है एक से दूसरे का ज़्यादा हो ही सकता है होता ही है तो इन बातों के लिए क्या मन में अपने कमजोरी रखना ये सब कमजोर मन के लक्षण है धन कमाना चाहिए मेहनत करना चाहिए और पिर जितना मेहनत से हो जाए उसमें संतोस करना चाहिए गुजर बसर करना चाहिए धन ज्यादा है तो क्या कोई ज्यादा खाता है और कम है तो क्या खाने के लिए कम हो जाता है वो भूखे पेट रह जाता है ऐसा कुछ नहीं है उतना तो सब के पास होई जाता है किसी ना किसी रंग से की पेट भर जाए और आज के जवाने में जो कोई मेहनत करेगा उसके लिए गुजर बसर की कोई चिंता की बात नहीं है बस मेहनती होना चाहिए परिश्रमी बने आलसी निकम्मा के लिए तो सदेव कमी ही बनी रहती है कमजोर मन वाले के लिए समस्या ही समस्या है थोड़ी सी बात नहीं सह सका थोड़ी सी किसी कोई प्रतिकूलता नहीं सह सका भूख प्यास नहीं सह सका थोड़ी सी ठंडी गर्मी में हाय तोबा करने लग गया थोड़ी सी कोई उचनीच परिस्थिती आ गई उसी में मन उसका सिकुडने लगा तो ऐसा विक्तिस भी प्रसन्य और सुखी नहीं हो सकता है मजबूत मनवाले बनना चाहिए यह संसार है इस संसार में अनेक प्रकार के सुकडुक आएंगे कोई इससे बच नहीं सकता है चाहे गरीब हो चाहे धनी हो चाहे सिच्चित या सिच्चित नर हो या नारी कोई भी हो सब के उपर यह संसार का प्रभाव आएगा और जो इन प्रभावों से अपने आपको प्रभावित नहीं रखेगा मजबूत नहीं रखेगा फिर वो साधना में आगे कैसे बढ़ सकता है जो बाहर के इन छोटे-छोटे प्रभावों से प्रभावित होता रहेगा फिर वही कामक्रोध लोग मों से भी प्रभावित होता रहेगा और प्रभावित हो हो करके वो विचलित होता रहेगा दुखी होता रहेगा इसलिए धायरिवान बनना चाहिए सहंसिल बनना चाहिए कोई भी परिष्थितियावे उसमें दिर्णता और अडिकता बना करके उसमें हमें सफल होने का पुर्शार्थ करना चाहिए बिना मजबूती अलाये किसी भी तिसा में वेक्ति सफल नहीं हो सकता है संसार के अनेक कठनाईयों को तो लोक सह भी लेते हैं लेकिन मन की कठनाईयों को जो नहीं सहता है वह तो कभी भी शान्ती संतोष का अनुभोतो करही नहीं सकता है मजबूती की बड़ी जरूत है मजबूत घर हो, मजबूत गाड़ी हो, मजबूत कपड़े हो लेकिन इन सबसे ज़्यादा जरूरी है कि मजबूत मन हो हमारा मनबूत विचार हो हमारा मजबूत संकल्प हो हमारा मजबूत संयम हो हमारा बिना इस मजबूती के हम कभी भी सत्चरित्रता और शान्ति शाधना के पत्थ पर तो बढ़ी नहीं सकते हैं ये मन इंद्रियों के जखोरे और इसमें आये हुए उद्वेग कमजोर स्थिती में हमको डिगा देंगे और कभ हमें विपत्थ में ले जाकर के गिरा देंगे कह नहीं सकते हैं इसलिए इन मन इंद्रियों से विजय पाना कोई सरल नहीं है इन पर विजय प्राप्त करने वाला वही हो सकता है जो मजबूत मन का होगा सयमी होगा जो शाधक होगा जो आत्मा हो लोगन करता होगा और जो सुख दुख को सहने की हिम्मत रखता होगा महापुर्षों को देखिए इन महापुर्षों ने जो आज सब के स्रध्धे हैं और अपने जीवन को सफल बनाए कल्यान शान्ति शाधना के छेत्र में आगे बढ़कर के अपने जीवन को धन्य बनाए यूही नहीं उनका जीवन महान हो गया यूही नहीं उनको लोग बंदना और उपासना करने लग गये कोई करे या ना करे उनकी पूजा उपासना लेकिन जिन्होंने अपने जीवन को मजबूत बनाया तरासा और सप्रकार से कसर खोट निकाल करके आत्म शान्ति आत्म कल्यान के पत पर आगे बढ़ाया वह धन्य होता है बाहर कितने लोग उसको मानते हैं इन बातों में ज़्यादा दम नहीं है मानते हैं अच्छी बात है ना भी मानते हों तो भी क्या हर्जा है अगर वो अपने जीवन में आत्म संतुष्ट है अपने आपको पूरी तरह से निखार करके चिंता भय सोक विकार रहित हो गया है और सब समय प्रशन्यता का अनुभव करता है आत्म द्रश्टा है तो फिर उसको कोई दुख नहीं है तो मजबूत मन वाले बने मजबूत चरित्र वाला जो नहीं होता है उसको लगता है कि चारो तरफ समस्या ही समस्या है और हर प्राणि, पदार्त, परिस्थिती, चीजों से, लोगों से और संबंधों से उसको यही महसूस होता है कि लोग मुझे गिराने के लिये तयार है और वो दोसरों को दोसारोपित करता रहता है अनेक बहाने उसके होते रहें उनके कारण में जये हो गया उनके कारण मैं कमजोर हो गया उनके कारण मैं क्या बताऊं मैं तो शादू हो जाता लेकिन मा के कारण नहीं हो सका पिता के कारण नहीं हो सका क्या कहें साहब ये बच्चे लोग छोड़ते नहीं है नहीं तो मैं अब तक तो कपके ग्रित्याक करके शंत हो गया होता क्या करें साहब सरीर ऐसा है नहीं तो हम अब बैराग ले लिए होते तिये जो हजार बहाने हम बनाते हैं ये केवल हमारे मन की कमजोरी है हम अपने को सुधारते नहीं है अपने को समारते नहीं है अपने अंदर मजबूती लाते नहीं हैं और अनेक बहाने बनाते रहते हैं बहानों से काम नहीं चलेगा बहाने ना बनावें ये संसार में अनेक कारण तो होते ही रहेंगे ये कारण को चाहे हम अपनी कमजोरी से बहाना बना करके अपने साधना से फिसल जाने के लिए विपत में चले जाने के लिए उसको साधन बना लें और चाहे इनी कमजोरियों को प्रतिकूलताओं को विगनभाधाओं को हम सहयोगी बना लें इनका सामना करके और इनकी चुनावतियों को स्विकार करके अपने को मजबूत भी बना सकते हैं चीज वही होती है जब उसको हमें उपयोग करना आ जाता है तो हमारे उद्देश में वही सहायक हो जाती है आर जब उबयोक करना नहीं आता है हमारे ही अंदर वो कमजोरी बनी हुई है और जीने का ढधंग सही नहीं है तो वही चीज हमारे लिए नुकसान दे हो जाती है वही हमारे फिशलने के लिए और विपत्थ में जाने के लिए पतन पत्मे और सप्रकार से नश्ट भ्रष्ट होने के लिए वही कारण बन जाती है इसलिए कारण बाहर नहीं वो निमित हो सकते हैं हमारे अंदर हम अपने मन को ठीक करें अपने विचार को ठीक करें जिसका सिद्धान्त ही कमजोर है तो उसको महसूस होता है कि लोग मेरे प अपने विचारों को अपने शिद्धान्त को अगर हम ठोंस बनाए हैं जड़ चेतन का निर्ड़य जिसके अहां है तमाम अलोकिक वाद दैव वाद इश्वर वाद भोग वाद और भाग्य वाद से उठ करके जिसने विवेक वाद को अपनाया साधना सैयम त्याग विवेक वैराग को जिसने अपना करके निर्मोहता, शांत, श्रूपिस्थिति के उस खुले प्रांगण में जो आ गया है उसके लिए तमाम संकुचितताएं जो अनेक मतपंथों की हैं वो सब उसके सामने कुछ नहीं रह जाती हैं इसलिए हम अपनी कमजोरियों को खुद निकाले गुर्देजी कहा करते थे कि हम अपने विनास के कारण खुद बनते हैं, हिंदूों को विनस्ट करने के लिए हिंदू लोग हुए, जो आज देखा जाता है कहा जाता है कि अमुक ने हमारे देश को कमजोर कर दिया, हमारे अन्दर जो अनेक प्रकार के अंधिष्वास ना ह अडंबर ना होते और नाना प्रकार के भ्रह्म भटकाव ना होते अधेवी देवता कल्पनाओं में भटक भटक करके भूत प्रेत ओजा सोखा वैगा तांत्रिक और इन सब पंडे पुजारियों के चक्कर में पढ़कर के अपने मन तन धन को बरबाद ना करते तो कौना करके हमें बरबाद कर देता इसलिए जितनी भी कमजोरियां होती हैं बिनश्ट होने के लिए वो हमारी खुद की होती है हम अपने सिध्धान्त की अपने घर की और अपने जीवन की अप उसको निकाल देंगे फिर तेरा बाइरी कोई नहीं तेरा बाइरी फैल अपनी फैल मिटाए ले गली गली कर सैल तो मैंने दो कहावतों पर थोड़ी चर्चाच किया कि पहली रही कि सूप बोले तो बोले चलनी क्यों बोले मतलब यह हुआ कि जिसमें कोई दोश नहीं है वो किसी को सीख दे और किसी की गलतियों को बता करके उसको सावधान करे तो ठीक है जिसमें गलती ही गलती भरी है फिर वो दूसरों को उपदेश देते फिरता है तो उसका क्या मतलब हुआ और दूसरी कहावत थी कि निम्से पढ़वा 36 रोग कमजोर पढ़वे को, कमजोर पशु को या कमजोर व्यक्ति को अनेक रोग लगते ही रहते ही तो कमजोरी को निकालें जब तक कमजोरी हमारी बनी रहेगी तब तक हमारे जीवन में समस्याएं बनी रहेंगी और समस्याओं को कोई नहीं पसंद करता है लेकिन कमजोरियों को निकालते नहीं हैं तो समस्याओं ना पसंद करते हुए भी वो हमारे सामने बनी ही रहेंगी इसलिए हम अपने अंदर अपने जीवन को, सभाव को, मन को, चरित्र को, आचरण को और सरीर को जब तक मजबूत नहीं करेंगे तब तक हम केवल कलपना करते रहेंगे कि हम सुखी बने और कलपना के लड़ू से कभी पेट नहीं भरता है उसको हमें तयार करके जीवन में उप्योग करना होगा तब लाब मिलेगा तो अपनी बातें नहीं पर मैं अब समाप्र करता हूँ बोलिए सद्धे गरू देवे की जए